डेली कनेडियन न्यूस बुलेटन इन हिंदी एंद उर्दू, अउनली एट टेग टीवी टेग टीवी अप्टेट्स यूँ अबाउट कोरोना सिचुएशन इन कानदा एंट अराउंड गलोग मौन्ट्रियाल की मेयर ने समर प्लान का इशारा दिया है कि शहरी किस तरह से खुद को महफूज रखते हुए इस मौसम से लुपतंदोज हो सकते हैं क्योबेक के प्रेमेर का सूबे की मईशत को दुबारा खोलने का एलान करोना वाइरस के सबब लगाई जाने वाली पाबंदियों में नर्मी की जाएगी क्योबेक हुकूमत का स्कूलों को खोलने का वैसला टीचर्स और बस ड्राइवर्स की नुमाइंदगी करने वाली फेडरेशन ने मुखालिफत कर दी हम आलमी अदारे की कदर को तस्लीम करते हैं कैनिडिन वजीर से हता कहना था कि हमें यकीनी बनाना होगा कि हम आलमी अदारों से मुटालिक कितने संजीदा हैं कैनिडा में करोना केसिस की तादाद 50,000 से तचावस कर गई है आंटेरियो में मसलसल तीन रोज कमी के बाद वायरिस के फेलाओं में एक बाद फिर इजाफा देखने में आया है शाम के शहर आफरीन में पेट्रोल से भरे ट्रक में नस्प बम का धमाकर 46 अफराद हलाक हो गए दुनिया भर में करोना वायरिस 31 लाख से जाइद अफराद को मतासर कर चुका है जबके 2,18,000 से जाइद अमवाद हो चुकी है सौदी अरब ने मस्जद अलहराम मस्जद नवी आम नमाजियों के लिए खोलने की तैयारी कर ली जिसके बाद मस्जद नहराम में तवाफ और नमाज की अजाज़त होगी अमरीकी सदर ने मुल्क में करोना वायरिस के केसे ज़्यादा होने की वज़ज़ा बता दी लेगन सब अपने असूलों और विफाकी हुकूमत के ताव़ूं से तयार करदा रहनुमा खुतूत पर अमल करेंगे अ हम तर अजिस अ करए कilos? वावनमा सब्ने मेंजाशन में अपना करीते हुब्काज्स. इन करना में ली है, कि पciones प्रोफियोर व्हैं ली कि सार्वाशन में को की साहर वेशन, वेपीजिचा वैन्हें łै को ऑना है है. ऍजिस बादोे की सrire. to ensure that we're doing this right. Everyone understands that the danger of opening up too quickly or the wrong way could mean we come back into this situation where we are right now and nobody wants that. So we're going to keep moving forward responsibly according to the guidelines. Justin Trudeau ने कैनेडा भर में गोष्ट की प्रोसेसिंग समेथ फुर्ट सप्लाइ को बरकरार रखने पर भी जोर दिया. उनका अबयान ब्रिटिश कोलम्बिया में तीसरे चिकन प्रोसेसिंग प्लाइट में करोना वारस फेलने के बाद सामने आया है. उनका कहना था कि हम जानते हैं कि कैनेडा भर में शेहरियों के लिए खुराक की सप्लाइ कितनी अहमेद रखती है और हम इस हवाले से होने वाले फायदे और नुक्सान को देख रहे हैं. We understand how important it is to ensure the supply of food to Canadians right across the country. And we're watching with interest and concern some of the issues facing meat producers and the supply chain across the agricultural industry. We need to make sure that those supply chains can keep functioning, but we also need to make sure that the people who work in those supply chains and will continue to need to work in difficult circumstances over the coming weeks and months as we continue to battle COVID-19 are kept safe. The priority for us is both things, keeping people safe and ensuring a good supply of food to Canadians. We will make sure we're doing them both together. Canada में करोनावारस से मज़ीद 1620 अफराद کے मतासर होने के बाँए, मिल्क में करोनावारस से मतासर अफराद की तादाद 50,000 से तजावस कर गए है. मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में कैनेडा में करोना केसिस की तादाग 50,000 से तजावस कर गई है आंटेरियो में मुसलसल तीन रोज कमी के बाद वायरस के पहलाओं में एक बार फिर अजाफा देखने में आया है कैनेडा में करोना वायरस मजीद 1620 अफराद के मतासिर होने के बाद मुल्क में करोना वायरस मतासिर अफराद की तादाद 50,000 से तजावस कर गई है जबके हलाक होने वाले अफराद की मजमुई तादा 2860 हो गई है कैनیडा के सूबे क्यूबिक में मुतासिर होने वालों की तादात अब सबसे जादा है जहां मुतासिरीं की तादात 25757 तक पहुच चुकी है जबके 1682 अफराद हराख हुए है ऑन्टेरियों में तीन रोस तक करोना वारस में मुसलसल कमी के बाद दुबारा तेजी से इसाफा देखने में आया है गुजशता 24 घंटों के दौरान सूबे में करोना वारस के 525 नाए केसे सामने आये हैं सुबाई हुकूमत की जानए जिन अफराद में करोना वारस की तद्दीक हुई है उन में हर साथ में से एक हेल्थ केर वरकर है जहां दुनिया में सबसे जादा हेल्थ केर वरकर मुतासर हुए है औरंटेरियों में मतासरा अफराद की तादाद 15381 है जबके हलाकतों की तादाद 951 है कैनेड़ा की वजीर सिहत पेटी हाईडू का कहना है कि करोना वारस के खिलाफ आलमी अदारा सिहत डबलू एचो के अगदामात का जाइजा लेने के लिए कैनेड़ा खुला रहेगा कैनेड़ा की वजीर सिहत पेटी हाईडू का कहना है कि करोना वारस के खिलाफ आलमी अदारा सिहत डबलू एचो के अगदामात का जाइजा लेने के लिए कैनेड़ा खुला रहेगा मतादत मुम्ताफ सियासी रहनुमा जिन में अमरीकी सदर डॉनल टरम्प भी शामिल है उन्होंने डेमलू एचो को वायरस के पहलाओ के हवाले से कीज़ाने वाली इस कूटनी में लाने का कहा है मीडिया रिपोर्ट्स के मताविक आलमी अधारा सेहत पर की जाने वाली तनकीद का एक अहम पॉइंट ये भी है के अधारे ने अब्तदाई तोर पर सिर्फ चीन से आने वाला डेटा ही सामने रखा था हाईजू का केना था कि हम आलमी अधारे की खदर को तसलीम करते हैं क्योबिक के प्रीमिय का कहना है कि करोना के पैलाओ को रोकने के साथ सूबे मीशत को दुबारा खूलने का फैसला किया है इस हवाले से मजीद जानते हैं इस हमारी सोसाइटी को उन कारूबारों से इस्तफादा चाहिए क्योंकि लोग उन पर इनिसार कर रहे हैं। आजमी इन दोबारा काम शुरू कर देंगे। 25 मईस से 50 अफराद की हद को बढ़ा दिया जाएगा। उनका मजीद कहना था कि ये तमाम कारूबार करोना वारस के पहलाओं में तेजी आने या बेकावू होने की सूरत में दुबारा बंद किये जा सकते हैं। नौ यूनियन्स और 45,000 टीचर्स की नुमाइंदगी करने वाले अधारे की जानब से कहा गया है कि अमला दाती हिफाज़ती सामान के बगेर काम पर वापस नहीं आएगा। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में क्यूबिक में असासा और बस ड्राइवर की नुमाइंदगी करने वाली फरडरेशन की जानब से नौजवान तल्बा और बच्चों को ऐलिमेंटरी स्कूल और डेकेर्ज में भेजने के हकुमत के मनसूबे पर तश्वीश का इसार किय गया है क्योंकि सूबे में करोना वारस के केसिस में इजाफा होता जा रहा है यूनियन्स और पैंतालीस हजार टीचर्स की नुमाइंदगी करने वाले अदारे की जानब से कहा गया है कि अमलाजाती हफाजती समान के बगएर काम पर वापस नहीं आएगा अपने बयान में की सदर का कहाना था कि असाजा से इस हक्मत अमली के बारे में मशवरा नहीं किया गया उन्हों ने एक बयान में कहा कि हम इस बात को कुबूल नहीं करेंगे कि असाजा गेर महफूज हो और वो बगएर किसी बचाओ के फ्रंट लाइन पर हो सुभाई हुकुमत ने अलान किया है कि बेशतर अलाकों में 11 मई से अलिमेंटरी स्कूल और डे केर्स दुबारा खुल जाएंगे ग्रेटर मॉन्टरियाल एरिया जोहने इस केसे सामने आए हैं वहाँ इस मनसूबे पर 19 मई से अमल दरामत शुरू होगा मॉन्टरियाल की मेर का कहना है कि हालिया गरम मौसम गुजिश्टा मौसमों की निजबत बहुत मुक्तलिफ होगा हम करोना वारस की वज़ा से पहले ही अपने दो बड़े फेस्टिवल्स कैंसिल कर चुके हैं इस हवाले से मजीद जाते हैं मौन्टरियाल में मौसम अच्छा हो रहा है और शहर की मेर विलिरी प्लोंट ने समर प्लान का अशारा दिया है कि शहरी किस तरह से खुद को महफूस रखते हुए इस मौसम से लुफट अंदोस हो सकते हैं प्लोंट का कहना है कि इस मनसूबे में हिकमत नहमली शामल होगी कि इस शहर के अवामी मकमात पर क्या कुछ हो सकता है जबके डे कैमपस और दिगर सरगर्मियों के लिए भी बच्चों और फैमली के लिए रहनुमा सूल शामल किये गए हैं प्लोंट एक बार फिर शहरियों से दो मीटर के फासले को बरकरार रखने की अपील की उन्होंने कहा कि अगर शहरी पार्क्स में जाना चाते हैं तो अपने घर के गरीबी पार्क्स में जा सकते हैं मेर ने कहा कि सूर्च का निकलना हमारे लिए खुशी का बाइस है और हमें इस से फाइदा उठाना चाहिए उन्हों ने कहा कि हालिया गरम मौसम गुजिश्टा मौसमों की निस्पत बहुत मुक्तलिफ होगा अम करोना वारस की बज़े से पहले ही अपने दो बड़े फेस्टिवल्स कैंसल कर चुके हैं इटली, स्पेन, बेलजियम, नेधर लेंड और जर्मनी में करोना का जोड टूड किया जबके कैनिडा में एक ही रोज में एक सो पचास अमवाद के बाद हलाकतों की मजमुई तादाद दो हजार आट सो बावन हो गई मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में दुनिया भर में करोना वारस 31 लाग से जायद अफराद को मतासर कर चुका है जबके 2,18,000 से जायद अमवाद हो चुकी है अमरीका में करोना से मतासर अफराद की तादा 10,22,000 से तजावस कर गई मरने वालों की तादा 58,000 के करीब पहुँच गई बरतानियों में मजीद 586 अमवाद के बाद मरने वालों की मजमुई तादा 21,678 हो गई इटली, स्पेन, बेलजियम, नेधर लेंड और जर्मनी में करोना का जोड टूट गया जबके कैनेडा में एक ही रोज में 150 समवाद के बाद हलाकों की तादा 2852 हो गई एरान में मजीद 71, साओधी अरब में 8 और अमारात में 7 अफराद करोना की वज़ा से ज़ान से गए जबके भारत में गुजिश्टा 24 घंटों में करोना के 1543 केसिस रिपोर्ट हुए चीन में करोना के 6 नए मरी सामने आया और जुनूबी कोरिया में एक हफ़ते से कोई केस रिपोर्ट नहीं हुआ अमरीकी सदर का कहना था कि अमरीका आने वाली बैनोल अक्वामी पर वाज़ों की करोना टेस्टिंग का सोच रहा है टेस्टिंग के मामले पर एरलाइन से मिलकर काम कर रहे हैं हम करोना टेस्टिंग में पूरी दुनिया से आगे हैं इस हवाले से मज़ीज जानते हैं अमरीकी सदर ने मुल्क में करोना वारस के केसिस जादा होने की वज़ा बता दी दिगर मुमालिक भी अगर इतनी ही टेस्टिंग करेंगे तो केसिस की तादाद भी जादा आएगी एक वक्त ऐसा भी आएगा जब करोना केसिस जीरो हो जाएंगे ट्रम्प ने कहा कि अमरीका आने वाली पैनल अक्वामी परवाजों की करोना टेस्टिंग का सोच रहा है टेस्टिंग के मौामले पर एरलाइन से मिलकर काम कर रहे हैं हम करोना टेस्टिंग में पूरी दुनिया से आगे हैं उनका कहाना था कि उन्हें विर्से में टूटा हुआ सिस्टम मिला, मुल्की सड़कें ठीक नहीं और हमने मश्य के वुस्ता में आट अरब डॉलर्स खरच कर दिये अब कहानी माजी से बिलकुल मुक्तलिफ है, अब इंतिजामिया और इदारे बहतरीन काम कर रहे हैं सौधी वजारत हज और अम्रा ने हरमें शरीफ आन आम नमाजियों के लिए खोलने की तैयारी कर ली, मुसल्मान रोज़ा रसूल सललाहु अलिह वाले वाले वसल्म पर भी हाजरी दे सकेंगे, मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में सौधी अरब ने मजजद अलहराम और मजजद नवी आम नमाजियों के लिए खोलने की तैयारी कर ली, जिसके बाद मजजद अलहराम में तवाफ और नमाज की ज्वासित होगी, जबके मुसल्मान रोज़ रसूल सललाहु अलहे वाले वाले वसलम पर भी हासरी दे सकेंगे तफसिलाथ के मताबिक साओधी विजारत हज़ और उम्रा ने हरमें शर्फिन आम नमाजियों के लिए खोलने की तैयारी कर ली, मजजद अलहराम और मजजद नवी इंतजामी अमूर की कमेटी के सरबरा, इमाम काबा शेख अलहराम और मजजद नवी को अनकरीब खोल दिय जाएगा जिसके बाद मजजद नहराम में तबाफ और नमाज की इचाज़त होगी, जबके मुसल्मान रोजए रसूल सलिल्लाहु अलहराम पर भी हासरी दे सकेंगे, इमाम काबा का कियाना था कि नमाजियों को हरमें शर्फिन में दाखिल होने के निया इतियाती तदबीर पर सकती से अमल करना होगा, खयाल रहे कि हरम शरीफ और मजजद नवी में महदूत पेमाने पर तरावी अदा करने की मशरूत इजासत दी गई थी, नमाज तरावी में हरम शरीफ और मजजद नवी में काम करने वाला अमला ही शरीक होता है, जबके नमाज के दौरान समाज फास्ले के उसूल पर भी सक्ती से अमल किया जा रहा है शाम के शहर आफरीन में पैट्रोल से भरे ट्रॉक में निस्प बंके धमाके से बच्चो समेट 46 अफराद हलाग 50 से जाइज जखमी हो गए मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में शाम के शहर आफरीन में पैट्रोल से भरे ट्रॉक में निस्प बंके धमाके से बच्चो समेट 40 अफराद हलाग 50 से जाइज जखमी हो गए मीडिया रिपोर्ट के मताबक मरने वालों में 11 बच्चे भी शामल है जबके फौरी तोर पर किसी तन्जीम की जानब से हमले की जिम्मेदारी कुबूल नहीं की गई है आफरीन शहर के बाजार में किये गए इस बंधमाके में 6 शामी बागी भी हलाग हुए जबके 50 से जाइद अफराद जखमी भी है तूर्की की विजारत दिफा ने हमले का जिम्मेदार कुर्द बागियों को करार दिया है अब तक के लिए इतना ही मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहे हैं टाग टीवी यूट्यूब पर टैग टीवी का चैनल सब्सक्राइब कीजिये और नोटिफिकेशन का बटन भी दपाई किसी किसम का चैलेंजिंग जमाना हो टैग टीवी अपने व्यूज और न्यूज लाने में देर नहीं करता आपका तावन भी हमें चाहिए टैग टीवी को अगर आप स्पॉंसर्स कर सकें आप इश्टहार दे सकें तब भी हम आपके बहुत शुकर गुजार होंगे